दोस्तों आज हम बेंगन की रेसिपी बनाएंगे जुसको हम संःदने बरके बनाएंगे सबसे पहले दोस्तों इसकी ब्हुतों गैणों क्ष महिए dwagli तो दोस्तों ये बेंगन को हमने पहले काट लेना है चार भाग में यह देखो कट गया है बेंगन ऐसे सारे बेंगन काटना है हम आप देख सकते हूँ इसको पहले हम भूंज लेते हैं कड़ाई के अंदर दोस्तों इस सिंगदाने अच्छा से भूंजे गए है अभी इसको मैं निकल लेता हूँ यह पराथ में पराथ दिखा दोस्तों यह भी सिंगदाने भूंजे गए है इसके में चिलके निकाल लेता हूँ इसको चिलका में जटके निकाल देता हूँ देता हूँ मिक्सर के जार में देखो दोस्तों सिंगदाने को मैं पीस के लेके आया हूँ मिक्सर में अद्रक लसुन का पेस्ट है इसको भी पीस लेता हूँ इसको मैं निकाल लेता हूँ पेले अब यह सिंगदाना है इसको भी में मिक्सर के जार से निकाल लेता हूँ इसमें हम मिर्ची पाउडर डाले गए इसमें थोड़ी सी हल्दी डाले गए हम और इसमें थोड़ा सा पानी डाले गए हम अद्रक लसुन वाला पानी है यह इसको मैं बेंगन में भर लेता हूँ और साइट में रखते जाता हूँ ऐसे इस तरह से सभी बेंगन में हमें भर लेना है देखो दोस्तो अब यह बेंगन में तेल में डाल देता हूँ जो मसाला भरके तयार करके रखा हूं मैं इसको तेल में फ्राइ करने के लिए डालता हूँ पूरे गेगन में डाल दुआ हूँ अब बेंगन में एक लोटा में पानी डालोंगा। और गेस के फ्लेम को थोड़ा में बढ़ा लोंगा ताकि जल्दी हो जाए देख सकते हैं दोस्तों आप बेगन बनके तयार हो गए है तो सिंग्दाना भरके में बनाया था दोस्तों अभी मैं कड़ाई को उपर से उतार लेता हूँ गैस पे से थाली में में ले ले लेता हूँ दोस्तों बेगन को थाली भी आ रही ना इस चावल के रोटी के साथ खाऊंगा मैं दोस्तों मैं चेक करके बताता हूँ कैसा बना है काफी गरम है फिर भी बता रहा हूं आपको यह देख सकते हैं एक नमबर सुआ है प्रे भी यह